तो दोस्तों, आज की वीडियो ssc gd 2024 के सभी कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं final cut off के बारे में। जितनी भी पॉसिबिलिटीज कट ऑफ को लेकर बन रही है, जितनी भी डिटेल्स है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए है, वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो थोड़ी सी लंबी जरूर हो सकती है, लेकिन वीडियो देखने के बाद कट ऑफ से रिलेटेड जितने भी आपके डाउट्स हैं वो सारे यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं ssc gd physical 2024 का डेटा। अब यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट कितने हैं, मेल्स की अगर मैं बात करता हूं तो 3,08,076 और फीमेल्स की अगर मैं बात करता हूं तो 38,328। अगर टोटल मैं बात करता हूं मेल प्लस फीमेल, तो यहां पर कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड है 3,46,404। अब ये शॉर्ट लिस्टेड किसके लिए किए गए हैं? ये शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं फिजिकल के लिए, यानी कि फिजिकल के लिए टोटल 3,46,404 candidates included male and females को शॉर्टलिस्ट यहां पर किया गया है, यानी कि 3,46,404 कैंडिडेट्स फिजिकल के लिए अपीयर यहां पर होने वाले हैं इस 23 तारीख से। अब यहां पर बात करें क्वालिफाइड कैंडिडेट्स और डिसक्वालिफाइड कैंडिडेट्स, इनके ऊपर हम आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम एक बार प्रीवियस ईयर का पैटर्न देखते हैं कि वहां पर फिजिकल का क्या कुछ हाल रहा था। अगर मैं बात करता हूं ssc gd physical 2022-23 data, यानी कि प्रीवियस ईयर की जो भर्ती थी उसके बारे में, तो यहां पर शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की अगर मैं बात करता हूं तो मेल्स की अगर बात करें सबसे पहले तो 3,24,508 मेल्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था फिजिकल के लिए। फीमेल्स की अगर मैं बात करता हूं तो 40,070 फीमेल्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था फिजिकल के लिए। क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की बात करते हैं तो 81,889 कैंडिडेट्स थे मेल कैंडिडेट जिन्होंने इसको क्वालिफाई किया। फीमेल्स की बात करते हैं तो 9,627 फीमेल थी आउट ऑफ 40,070 जिन्होंने फिजिकल को क्वालिफाई किया। डिस्क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की बात करते हैं तो 2,42,619 मेल कैंडिडेट्स से जो डिस्क्वालीफाई हुए थे। 30,443 फीमेल कैंडिडेट्स थी जो यहाँ पर प्रीवियस भर्ती के अंदर डिस्क्वालीफाई हुई थी। सो यहाँ पर 3,24,000 में से फिजिकल पास किया 81,800 कैंडिडेट्स ने और 40,070 में से किया 9,600 कैंडिडेट्स ने फीमेल्स में। सो ये था प्रीवियस ईयर का डेटा। अब अगर हम बात करते हैं इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये प्रीवियस ईयर का ऑफिशियल था जिसके अंदर, आ, यहाँ पर, आ, 40,070 फीमेल्स को क्वालिफाई करवाया गया था। यहाँ पर 3,24,508 मेल्स को क्वालिफाई करवाया गया था फिजिकल के लिए। इसके बाद 9,627 फिजिकल में पास हुई थी फीमेल्स और आठ हज़ार, एक सौ एट एट नाइन मेल्स यहाँ पर क्वालिफाई हुए थे। ये जस्ट फॉर रेफरेंस के लिए है कि भाई ऑफिशियल भी आप देख सकते हो कि इतने ही कैंडिडेट्स प्रीवियस ईयर भर्ती के अंदर आपके क्वालिफाई किए थे फिजिकल के लिए। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं ssc gd 2022 physical एनालिसिस को लेकर, तो यहां पर अगर मैं मेल्स की सबसे पहले बात करता हूं तो 3,24,508 कैंडिडेट्स को यहां पर शॉर्टलिस्ट किया गया था। क्वालिफाई यहां पर 81,889 जो कैंडिडेट्स थे ये यहां पर क्वालिफाइड हुए थे। डिस्क्वालीफाई हुए थे 2,42,619 कैंडिडेट्स। अगर मैं पास परसेंटेज की बात करूं 2022-23 प्रीवियस भर्ती के अंदर क्या पास रेशियो क्या था, तो क्या 81,889 कैंडिडेट्स पास हुए। टोटल कैंडिडेट थे 3,24,508 और इसका जब परसेंटेज हमने निकाला तो वो अप्रोक्सीमेट निकल के आता है 25.23, यानी कि लगभग आप मान लो 25% जो कैंडिडेट थे उन्होंने प्रीवियस ईयर के अंदर फिजिकल को पास किया था, यानी कि मेल कैंडिडेट्स ने, ठीक है। यानी कि 100 यानी 3,24,508 को मैं 100 परसेंटेज मानता हूं, तो 100 में से 25 ने पास किया, 75 यहां पर क्या हुए थे फिजिकल के अंदर फेल यहां पर हो गए थे। अब इसके बाद अगर मैं बात करता हूं 2022-23 के प्रीवियस ईयर में फीमेल फिजिकल के एनालिसिस को लेकर, तो शॉर्ट लिस्ट यहां पर थी 40,070, पास हुआ था 9,627 फीमेल ने पास किया था। 30,443 को आप बोल सकते हैं कि वो फिजिकल फेल थे। अब अगर मैं पास परसेंटेज का अगर रेशियो निकालता हूं तो 9,627 यहां पर फिजिकल पास, इसके अलावा 40,070 टोटल और 100 करके परसेंटेज निकाला तो 24 अप्रोक्सीमेट यहां पर निकल के आया है, 24.32%, यानी कि अप्रोक्सीमेट 24% जो फीमेल है उन्होंने यहां पर जो फिजिकल है उसको पास किया था। मतलब कि आप मान सकते हो कि चालीस जीरो सत्तर हंड्रेड परसेंट था, इसमें से 24 ने पास किया और यहां पर कितने बच गए आपके 76 ने यहां पर, आ, फिजिकल को पास नहीं किया। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं ssc gd physical 2021-22, इससे भी प्रीवियस ईयर का, आ, जो डेटा की मैं बात करता हूं तो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट किए गए थे 2,50,274 मेल और फीमेल किया गया था 30,967 कैंडिडेट। अब क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की मैं बात करूं तो मेल्स ने क्वालिफाई किया 60,732 ने आउट ऑफ 2,50,274, फीमेल ने किया 7,235। अब डिस्क्वालीफाई थे एक lakh eighty nine thousand five forty two candidates और यहाँ पर फीमेल्स का था twenty three thousand seven hundred thirty two female candidates यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हुई थी। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ 2021 और 22 का फिजिकल एनालिसिस की मैं बात करता हूं तो मेल्स का यहाँ पर दो लाख पचास हजार दो लाख पचास हजार दो सौ चौहत्तर यहाँ पर शॉर्टलिस्ट किए गए थे, 60,732 यहाँ पर क्वालिफाइड हुए, one eighty nine five forty two यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। पास परसेंटेज का अगर मैं रेशियो निकालता हूं तो साठ सात सौ बत्तीस टोटल दो पचास दो सौ चौहत्तर, और इसके बाद यहाँ पर परसेंटेज के लिए मल्टीप्लाई में 100 किया तो 24 अप्रोक्सीमेट यानी कि 24 पॉइंट यहाँ पर 40 कुछ समथिंग आपका निकल के आ रहा है, यानी कि अप्रोक्स आप मान लो 24 परसेंट ने यहाँ पर फिजिकल को पास किया, यानी कि आप मानो कि 100 परसेंट था दो लाख पचास हजार दो सौ चौहत्तर, जिसमें से चौबीस परसेंट ने पास किया और छिहत्तर परसेंट यहाँ पर फिजिकल में फेल हो गए। इसके बाद अगर मैं फीमेल्स की बात करता हूं तो शॉर्टलिस्ट यहां पर कराया गया तीस नौ सौ सड़सठ को, क्वालिफाई किया सात हजार दो सौ पैंतीस, डिस्क्वालीफाइड हुए तेईस हजार दो सौ बत्तीस और यहां पर पास परसेंट निकल कर आता है तेईस पॉइंट छत्तीस अप्रोक्सीमेट, यानी कि लगभग तेईस परसेंट यहां पर फीमेल्स जो है उन्होंने जो है फिजिकल पास किया और इसके अलावा जो 77 परसेंट है वो यहां पर फिजिकल क्या हो गए, फेल हो गए। ठीक है, चलिए अब इसके बाद बात करें, now the conclusion is from previous analysis. Previous दो एनालिसिस से क्या निकल के सामने आता है, it is clear that pass percentage for male का है 24 से 25 परसेंट, यानी कि 24 से 25 परसेंट रहने वाला है आपका मेल्स का और फीमेल्स का रहने वाला है 23 से 24 परसेंट यहां पर आपका। ठीक है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के अंदर भी यही देखा गया है और यही रेशियो इस बार भी आपको देखने को मिलेगा। So this time the ratio will also be the same for ssc gd 2024, यानी कि 24-25 मेल और 23-24 यहां पर रहने वाला है फीमेल्स के लिए, फिजिकल के लिए एंड मेडिकल के लिए with one to one to two percent plus minus, यानी कि अब इसके अंदर एक से दो परसेंट का प्लस माइनस हो सकता है, यानी कि आप क्या कह सकते हो 25 के अंदर अब माइनस तो जो है वो भी आप कर सकते हो, बच्चों के ऊपर डिपेंड है, लेकिन माइनस आप यहां पर करते हो तो कितना जा सकता है, दो परसेंट अगर लेके चलते हो तो बाईस परसेंट, बाईस परसेंट का रेशियो और यहां पर मैक्सिमम सत्ताईस परसेंट तक का रेशियो जा सकता है। फीमेल्स के अंदर इक्कीस परसेंट का और यहां पर छब्बीस परसेंट तक का आपका पास रेशियो मैक्सिमम जा सकता है। Now let's talk about the main competition and cut off analysis of 2024। अब 2024 के मेन कंपटीशन और कट ऑफ एनालिसिस के ऊपर बात करते हैं। अब यहां पर बात करते हैं 2024 के फिजिकल एनालिसिस के ऊपर। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट यहां पर किए गए हैं तीन लाख आठ हजार छिहत्तर मेल कैंडिडेट्स की बात हो रही है। पास परसेंट यहां पर क्या रहेगा, अगर मैं 25% यहां पर लेकर चलता हूं कि 25% कैंडिडेट ही इस बार आपके फिजिकल को पास करते हैं तो लगभग सतहत्तर हजार उन्नीस कैंडिडेट्स आपके फिजिकल को पास करेंगे। अगर मैं क्वालिफाइड की यहां पर बात करता हूं कि कितने कैंडिडेट्स आपके क्वालिफाइड हो सकते हैं मैक्सिमम टू मिनिमम, तो 25% पर आपके हो सकते हैं सतहत्तर हजार, ठीक है, और मैक्सिमम यहां पर मैं लेकर चल रहा हूं 30% का रेशियो, मैक्सिमम लेकर चल रहा हूं 30% का रेशियो जो प्रीवियस ईयर में आपको नहीं देखने को मिला होगा, जो यहां पर बन रहा है बानवे हजार के आसपास आपका। ठीक है, सो यहां पर बानवे हजार के आसपास आपका अगर 30% मैक्सिमम टू मैक्सिमम बच्चे भी क्वालिफाई करते हैं तो बानवे हजार से ऊपर आपको रेशियो देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं डिस्क्वालीफाई का, तो दो लाख इकतीस हज़ार छिहत्तर कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई करेंगे अगर सतहत्तर हज़ार पास करते हैं। अगर दो लाख सोलह हज़ार छिहत्तर पास करेंगे अगर बानवे हज़ार कैंडिडेट फ़िज़िकल को यहाँ पर पास करते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर मैं फीमेल्स की बात करता हूँ 2024 की अड़तीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस शॉर्ट लिस्ट की गई है। पास रेशियो में मैक्सिमम चौबीस परसेंट लेके चल रहा हूँ फ़िलहाल के लिए according to previous year. So नौ हज़ार एक सौ अठानवे जो फीमेल्स है वो यहाँ पर फ़िज़िकल को पास करेंगी। लेकिन क्वालिफाइड के अंदर अगर मैं रेशियो को लेकर चलता हूँ 24 टू 30 परसेंट वही मैक्सिमम रेशियो लेके चलते हैं कि मेल और फीमेल जो है वो दोनों 30 परसेंट मैक्सिमम तक जा सकते हैं। 24 परसेंट पर ये लेके चल रहे हैं नौ हज़ार एक सौ अट्ठानवे और दस हज़ार पाँच सौ में लेकर जा रहा हूँ तीस परसेंट के ऊपर। डिस्क्वालिफिकेशन का रेशियो रहेगा उनतीस एक सौ तीस फॉर नौ हज़ार एक सौ अट्ठानवे और दस हज़ार एक सौ दस हज़ार पाँच सौ अगर पास करती हैं तो यहाँ पर डिस्क्वालिफिकेशन का रेशियो रहेगा twenty seven eight two eight यहाँ पर, ठीक है। चलिए अब इसके बाद बात करते हैं कट ऑफ़ एनालिसिस को लेकर। सबसे पहले यहाँ पर आपको पता है मेल की वैकेंसी है चार हजार इकतालीस हजार चार सौ सड़सठ, फीमेल्स की है पाँच हजार पचास, टोटल है छियालीस हजार छह सौ सत्रह। अब यहाँ पर मेल की कट ऑफ का अगर मैं सबसे पहले एनालिसिस कर देता हूँ तो एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेड क्वालिफाइड जो है वो यहाँ पर क्या होंगे, सतहत्तर हजार से बानवे हजार तक। वैकेंसी है इकतालीस हजार जो है चार सौ सड़सठ आपकी वैकेंसी है। कंपटीशन क्या कुछ रह सकता है, कंपटीशन आपका रह सकता है यहाँ पर अगर आपके सतहत्तर हजार बच्चे अगर कंपटीशन में आते हैं, पास करते हैं, तो पैंतीस हजार पाँच सौ तैंतीस बच्चों को यहाँ पर डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। इसके अलावा अगर बानवे हजार जो कैंडिडेट्स को अगर बाहर अगर फिजिकल को पास करते हैं तो पचास हजार पाँच सौ तैंतीस ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जिनको यहाँ पर डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, क्योंकि लिए तो यहाँ पर इकतालीस चार सौ सड़सठ जो कैंडिडेट है वही लिए जाएँगे। इसके बाद आगे की मैं आपको बात बताऊँ उससे पहले एक बार फीमेल की कट ऑफ का भी एक बार देख लेते हैं। 5150 वैकेंसीज हैं, टोटल वैकेंसीज आपके सामने है। नौ हज़ार एक सौ अठानवे से दस पाँच सौ क्वालिफाई कर सकते हैं। यहाँ पर चार हज़ार अड़तालीस जो हैं उनको बाहर कर, किया जाएगा अगर नौ हज़ार एक सौ अठानवे फीमेल क्वालिफाई करती है, क्योंकि लिए तो पाँच हज़ार एक सौ पचास ही आप फीमेल कैंडिडेट को जाएगा। दस हज़ार पाँच सौ क्वालिफाई करती हैं तो पाँच हज़ार एक सौ पचास में माइनस करने पर पाँच हज़ार तीन सौ पचास फीमेल कैंडिडेट्स को यहाँ पर बाहर किया जाएगा। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ, there is almost double competition according to vacancy. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आप किसी का भी आप देख लो कि लगभग अगर मैं बात करता हूं कि इकतालीस आपके पास इकतालीस हजार चार सौ सड़सठ वैकेंसी है, इसका मैं अगर डबल करता हूं तो लगभग अगर मैं डबल करता हूं तो मैं इकतालीस का ही डबल करता हूं तो बयासी हजार के लगभग आप मानकर चलो। आपके पास मोटा मोटा पीछे की चीजें हटा देता हूं तो बयासी हजार जो है कैंडिडेट्स हैं डबल यहाँ पर, तो यहाँ पर सतहत्तर हजार और बानवे हजार के लगभग है। तो आप मानकर चलिए इनके बीच में ही कहीं पास रेशियो रहेगा। सो एक सीट के ऊपर दो जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर फाइट कर रहे हैं। सेम अगर मैं यहाँ पर भी लेकर चलता हूँ, पाँच हज़ार हैं तो गुना में दो कर देता हूँ तो दस हज़ार, ठीक है। सो नौ हज़ार और दस हज़ार के आसपास ये आपके कैंडिडेट है, यानी कि एक सीट के ऊपर जो फीमेल्स हैं वो भी यहाँ पर कितनी है, दो फाइट कर रही हैं, एक सीट के ऊपर दो फाइटिंग यहाँ पर चल रही है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद है दो कैंडिडेट फाइट कर रहे हैं एक सीट के ऊपर, ऑलमोस्ट अकॉर्डिंग टू वैकेंसी जो है वो आपकी यहाँ पर वैकेंसी के अकॉर्डिंग एक सीट के ऊपर डबल कंपटीशन। अब अदर फैक्टर्स की भी एक बार अगर मैं बात करूं, सबसे पहले तो यहां पर कंसीडर किया जाएगा एब्सेंट रेशियो कि इस बार एब्सेंट कितने रहते हैं, क्योंकि हमने जो रेशियो निकाला प्रीवियस ईयर का वो डायरेक्ट निकाला है। इसके अलावा इसमें एब्सेंट रेशियो कितने हैं कि कितने बच्चे जो तीन लाख प्लस हैं उनमें से एब्सेंट कितने यहां पर रहते हैं। इसके बाद सेकंड है मेडिकली अनफिट रेशियो, क्योंकि आपको पता है मेडिकल फाइनल कट ऑफ लगेगी, तो मेडिकली अनफिट रेशियो क्या रहता है, कितने बच्चे मेडिकली अनफिट हो जाते हैं। इसके बाद document fail ratio, document DV में कितने बच्चे फेल होते हैं। इसके बाद फिजिकली पास फेल प्रिडिक्शन, अभी हम 25 परसेंट बोल रहे हैं, हो सकता है कि ये रेशियो डाउन चले जाए क्योंकि लेट हो रहा था, तो जिन बच्चों ने तैयारी नहीं की उनकी तैयारी ना होने की वजह से ये रेशियो डाउन भी जा सकता है, या फिर ये रेशियो जो है 25 से 26, 27 या 30 तक भी जा सकता है। Low gap in the marks, candidates ऐसे हैं जिनके नंबरों के अंदर जो गैप है वो कम है, यानी कि एक नंबर है, दो नंबर है, तीन नंबर तक या चार नंबर तक भी है। ऐसे जो कैंडिडेट्स हैं वो फिजिकल के अंदर पार्टिसिपेट ना भी करें, ये भी एक प्रिडिक्शन यहाँ पर हो सकती है। एक एजम्पशन ये भी हो सकती है कि ये वाले जो कैंडिडेट्स हैं ये एब्सेंट भी यहाँ पर रह सकते हैं। इवन एक एक ये भी है कि जिनके हाई नंबर हैं लेकिन फिजिकल अच्छा नहीं है वो भी फिजिकल में ना हो, या फिर वो एब्सेंट यहाँ पर हो सकते हैं, ठीक है। Unwilling to to do job, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने फॉर्म कर दिया, पेपर क्लियर कर दिया, लेकिन फिजिकल में नाम आ गया, लेकिन वो विलिंग नहीं है, उनकी इच्छा नहीं है जॉब करने की ssc gd की, तो वो यहाँ पर फिजिकल के अंदर प्रेजेंट ना हो। इसके अलावा selected in some other exam, कि यहाँ पर कुछ ऐसे कैंडिडेट भी होंगे जो किसी और एग्जाम के अंदर सिलेक्ट हो गए हैं और ssc gd का जो एग्जाम था अब उनको इनसे कोई लेना देना नहीं है। सो यहाँ पर जो एब्सेंट रेशो था प्लस में जो अदर एग्जाम में शिफ्ट हो गए हैं, अनविलिंग टू डू जॉब है, उनको मिलाकर हो सकता है ये रेशियो डाउन चला जाए। सो ये अदर जो फैक्टर्स हैं इन सभी को भी आपको यहां पर कंसीडर करना पड़ेगा, ताकि इनके बाद एक और फैक्टर बन जाता है state wise vacancy. State wise vacancy आपकी जो है वो भी यहाँ पर एक फैक्टर बनता है कि किसी स्टेट में कम वैकेंसी है, किसी में ज़्यादा है, लेकिन ओवरऑल वैकेंसी आपको अब मेल्स के ऐसे लग रहा है कि इकतालीस हज़ार है, लेकिन किसी स्टेट में बिल्कुल कम है, किसी में कोई ज़्यादा है, सो वो भी यहाँ पर एक डिपेंड करेगा। सो ये सारे फैक्टर्स हैं जो कट ऑफ के ऊपर यहाँ पर आपका रोल बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर प्ले करने वाले हैं। अब अगर हम बात करें फाइनल लेकर कि कट ऑफ का जो है वो क्या कुछ जा सकती है, तो देखिए यहाँ पर एक सीट के ऊपर, एक सीट के ऊपर यहाँ पर टू का कंपटीशन है, ठीक है, एक सीट है और दो कैंडिडेट्स का यहाँ पर कंपटीशन है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ कैंडिडेट्स, ये कंपटीशन क्या है, ये बिल्कुल सीधा सीधा, ठीक है भाई, ये सीधा सीधा या फिर आप बोल सकते हो डायरेक्ट कंपटीशन निकल के आ रहा है ये। अब डायरेक्ट कंपटीशन का क्या मतलब है एक बार ये भी आप समझ लीजिए। इसमें ना तो कोई एब्सेंट निकाला, ना ही ये जो अदर फैक्टर्स हमने ऐड किए थे इनको बेस हमने बनाया। सो यहाँ पर इनके बिना, इन सारे फैक्टर्स के बिना, इन सारी चीज़ों के बिना ये यहाँ पर सीधा सीधा डायरेक्ट यहाँ पर आपका जो है वो कंपटीशन है। अब जहाँ पर जब इसमें ये आठ फैक्टर और ऐड हो जाएंगे तो ये जो रेशियो है ये यहाँ पर लगभग लगभग 1.5 का जो रेशियो है वही आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, या हो सकता है इससे कम भी आपको देखने को मिल जाए। सो यहाँ पर जो कट ऑफ है अब वो कंप्लीट एनालिसिस करने के बाद ये निकल कर आता है कि आपका जो आपकी जो कट ऑफ है वो बहुत ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा जो है वो बहुत एक्सट्रीम लेवल की नहीं जाएगी। आपकी जो कट ऑफ है वो मॉडरेट लेवल की रहने वाली है। और मॉडरेट का मतलब है दो से तीन नंबर का या चार नंबर वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पर ये इस बार की कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट रहने वाली है, बहुत ही ज़्यादा उनके हित में, बहुत ही ज़्यादा
उनके फेवर में रहने वाली है। सो जितने भी कैंडिडेट है दो, तीन या चार वाले जितने भी नंबर वाले हैं उनको यहाँ पर बिल्कुल भी निराश नहीं होना है, बिल्कुल भी उनको यहाँ पर परेशान नहीं होना, क्योंकि हौसले में जो कहते हैं ना, हौसले से जंग जीती जाती है, हथियारों से नहीं। तो हौसला बरकरार रखिए। पूरा कंपटीशन आपके सामने चिट्ठा खोल के रख दिया है, एक एक चीज खोल के बता दी है, कोई आपको ये चीजें नहीं बताएगा। और यहाँ से क्लियर निकल कर आ रहा है, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर वाले को पीछे मुड़कर देखने की जरूरत ही नहीं है, उसका कंपटीशन में नाम आएगा ही आएगा, उसका फाइनल कट में नाम जो है वो यहाँ पर आएगा ही आएगा। इवन रेड जोन की अगर मैं बात करूं तो वहां पर आपको चार से पांच नंबर का देखने को मिल सकता है, अदरवाइज किसी भी तरीके से आपको पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं है। सो फिजिकल की तैयारी में लगो, अच्छे से फिजिकल देने जाओ, और जिनके नंबर दो है, तीन है, चार है, पांच नंबर भी ज्यादा है, वो सारे के सारे फिजिकल देने जाओ और आप देखोगे कि इस बार की जो कट ऑफ है वो बहुत शानदार रहेगी, आपके फेवर में रहने वाली है। सो आपके लिए बहुत मेहनत करके मैंने सारी चीज़ें तैयार की है। अगर आपको ये चीज़ें अच्छी लगी हैं, हेल्पफुल रही हैं, तो वीडियो को एक लाइक शेयर जरूर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपका कोई डाउट है मेडिकल को लेकर, डॉक्यूमेंट्स को लेकर, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसी तरह की एक डिटेल वीडियो मैं आपके लिए उसके ऊपर लेकर आ जाऊंगा। सो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।